हेलो फ्रेंड्स, मैं dr n k Bavaliya, प्राचार्य राजकीय विज्ञान महाविद्यालय सीकर। आज मैं आपको जो वर्गीकरण पद्धतियों की कड़ी है उस कड़ी के अंदर इस वीडियो के माध्यम से इंगलर एवं प्रेंटल का क्लासिफिकेशन समझाने जा रहा हूं। इस क्लासिफिकेशन के मूलभूत आधार क्या है, इस क्लासिफिकेशन की क्या विशेषताएं हैं, इस क्लासिफिकेशन के क्या गुण हैं और क्या अवगुण हैं, इन सब बातों के बारे में आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ समझाना चाह रहा हूं। आप ध्यान दीजिए। तो चलिए हम इस वीडियो की ओर चलते हैं। जैसा कि आपने इससे पहले कॉर्लिनियस का क्लासिफिकेशन पढ़ा, समझा, बेंथम हुकर का क्लासिफिकेशन समझा। कॉर्लिनियस का वर्गीकरण कृत्रिम पद्धति का वर्गीकरण था, बेंथम हुकर का वर्गीकरण नेचुरल पद्धति या प्राकृतिक पद्धति का वर्गीकरण था, और ये वर्गीकरण एंगलर एंड प्रेंटल का वर्गीकरण ये जाति वृत्तीय पद्धतियों का मोस्ट प्रोबेबली पहला वर्गीकरण था। हालांकि इससे पहले कुछ वर्गीकरण और आए हैं। इंगलर और प्रेंटल का पूरा नाम Adolf Engler and Karl Prantl है और उसी के नाम से इसे शॉर्ट में इंगलर एंड प्रेंटिकल प्रेंटल वर्गीकरण के नाम से जाना गया है। ये दोनों जर्मन बॉटनिस्ट थे। इन्होंने इस वर्गीकरण को 20 भागों में इनके द्वारा लिखित डी नेचुरली चेन पफ्लेन फैमिलियन नामक बुक के अंदर इसे प्रस्तुत किया। ये वर्गीकरण विशेष रूप से उस समय प्रस्तुत हुआ था जब जैविक विकास के सिद्धांत को स्वीकृति मिली थी, और जैविक विकास कहता है कि जीवों की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई है और उसको ध्यान में रखते हुए ये जातिवृत्तीय वर्गीकरण पद्धति सामने आई थी। इस वर्गीकरण के कुछ मूलभूत आधार हैं। उन आधारों में पहला आधार इन्होंने बताया कि सबसे मोस्ट प्रिमिटिव प्लांट्स होते हैं वे वो प्लांट्स होते हैं जो विंड पोलिनेटेड होते हैं, और मोस्ट एडवांस प्लांट्स वो प्लांट्स होते हैं जो इंसेक्ट पोलिनेटेड होते हैं। विंड पोलिनेटेड मीन्स वायु परागत, जिनमें वायु द्वारा परागण की क्रिया होती है। इंसेक्ट पोलिनेटेड मीन्स जिनमें कीटों द्वारा कीट परागण होता है।
दूसरी इस वर्गीकरण की विशेषता रही है, इनका मानना है यूनिसेक्सुअल फ्लावर्स जो एक लिंगी पुष्प होते हैं उनमें एक ही प्रकार का लिंग होता है, नर या मादा, वे मोर प्रिमिटिव हैं, ज्यादा आद्य प्रकार के या आदिम प्रकार के प्लांट्स हैं या पुष्प हैं। जबकि दूसरी तरफ जो बाइसेक्सुअल फ्लावर्स हैं या द्विलिंगी फ्लावर्स हैं, जिसमें एक ही पुष्प के अंदर दोनों लिंग मेल और फीमेल पाए जाते हैं, उन्हें हाईली एडवांस कह करके पुकारा है। और इनका मानना था कि यूनिसेक्सुअल फ्लावर से ही बाइसेक्सुअल फ्लावर्स की उत्पत्ति हुई है। तीसरी इस वर्गीकरण की विशेषता हुई है कि फ्लावर के अंदर जो फ्लोरल पार्ट्स होते हैं, कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोशियम, गाइनोशियम और कार्पल, यदि ये फ्री कंडीशन में होते हैं, एक दूसरे से स्वतंत्र होते हैं, आपस में जुड़े हुए नहीं होते हैं, तो ऐसी स्थिति को प्रिमिटिव कहा गया है इनके अनुसार। और यदि आपस में जुड़े हुए रहते हैं, संयुक्त रहते हैं, तो इस दशा को इन्होंने एडवांस्ड या प्रगत या इवोल्व दशा कहकर पुकारा है। इसी प्रकार से यदि कैलिक्स आपस में जुड़े हुए रहते हैं किसी पुष्प के, तो उसे प्रिमिटिव कंडीशन कहा है। और यदि कैलिक्स और कोरोला आपस में जुड़े हुए रहते हैं तो इस कंडीशन को एडवांस्ड या प्रगत कंडीशन कहा है। और यदि पुष्प के सभी भाग आपस में कोरोला, कोरोला, कैलिक्स, एंड्रोशियम, गाइनोशियम सभी आपस में जुड़े हुए रहते हैं तो इस अवस्था को मोस्ट एडवांस्ड स्टेज या बहुत ही प्रगत अवस्था के नाम से बताया गया है इनके अनुसार। और नेकड फ्लावर्स को इन्होंने प्रिमिटिव कहा है। नेकड फ्लावर से सेंस है ऐसे फ्लावर जिनके अंदर विशेष रूप से कैलिक्स कोरोला नहीं होते हैं, उन्हें मोस्ट प्रिमिटिव प्लांट्स के नाम से जाना गया है। और ऐसे फ्लावर्स से जिनके अंदर कैलिक्स कोरोला का डिफ्रेंशिएशन नहीं होता है, सिर्फ पेरियंथ होते हैं या परिदल होते हैं, जिसके लिए हमने यहाँ पर पेरियंथोइड शब्द काम में लिया है, ऐसे फ्लावर्स को ज़्यादा एडवांस्ड माना है। और इसी प्रकार से मोनोक्लेमाइडस फ्लावर्स, ऐसे फ्लावर्स जिसमें पेरियंथ का सिर्फ एक ही रोल होता है या एक ही चक्र होता है, उन्हें प्रिमिटिव कहा गया है। और जो डाइक्लेमाइडस फ्लावर्स होते हैं जिनमें फ्लोरल पार्ट्स के दो चक्र होते हैं पेरियंथ के, तो उन्हें एडवांस्ड फ्लावर माना गया है। इसी प्रकार से सेपेलोइड कंडीशन को प्रिमिटिव कंडीशन माना गया है in comparison to petaloid condition. यदि किसी plant के अंदर पेरियंथ पाए जाते हैं और वे बाह्य दल की जैसे होते हैं या सेपलोइड होते हैं या सेपल की जैसे होते हैं, तो इस कंडीशन को इन्होंने प्रिमिटिव माना है। और यदि ये पेटल की जैसे होते हैं, पेटलोइड होते हैं, तो इस कंडीशन को इन्होंने एडवांस कंडीशन माना है। ये कुछ बेसिक आधार इनके वर्गीकरण के रहे हैं। आगे हम चलते हैं, इस वर्गीकरण की क्या-क्या फीचर्स हैं या क्या-क्या विशेषताएं हैं। Engler & Prantl ने इस वर्गीकरण के माध्यम से सभी प्लांट्स को या यूं कहिए plant किंगडम को 14 मेजर डिविजन्स में या 14 मुख्य प्रभागों में बांटा है। इनमें से 1 से लेकर के 13 तक जो डिविजन्स हैं वे एल्गी, फंजाई, ब्रायोफाइट और टेरिडोफाइट से रिलेटेड हैं, जो हमने इस वर्गीकरण के अंदर एनलार्ज नहीं किया है। और जो 14वां डिवीजन है, ये 14वां डिवीजन विशेष रूप से एम्ब्रियोफाइटा साइफोनोगेमिया से रिलेटेड है। एम्ब्रियोफाइटा साइफोनोगेमिया से सेंस हमने जैसे पहले बताया था, उन प्लांट्स के अंदर जिनमें एम्ब्रियो का निर्माण होता है और पोलन ट्यूब की सहायता से गैमेट्स का ट्रांसलोकेशन या स्थानांतरण होता है, उसे इन्होंने एम्ब्रियोफाइटा साइफोनोगेमिया कहा है। और दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं ये सीड प्लांट्स हैं और इन प्लांट्स के अंदर इन्होंने जिम्नोस्पर्म्स को और एंजियोस्पर्म को रखा है और इन्होंने इस डिवीजन एम्ब्रियोफाइटा साइफोनोगेमिया को जिम्नोस्पर्मी और एंजियोस्पर्मी में बांटा है और इस एंजियोस्पर्मी को पुनः दो क्लासेज के अंदर बांटा है। एक क्लास को मोनोकोटिलिडनी नाम दिया है, दूसरी को डाइकोटिलिडनी नाम दिया है। मोनोकोटिलिडन के अंदर करीबन 14 ऑर्डर्स आते हैं, डाइकोटिलिडन के अंदर करीबन 44 ऑर्डर्स आते हैं। इसी प्रकार से डाइकोटिलिडनी को इन्होंने दो भागों में बांटा है, आर्किक्लेमाइडी एंड मेटाक्लेमाइडी। आर्किक्लेमाइडी को एपेटली के नाम से भी जाना जाता है और मेटाक्लेमाइडी को सिम्पेटली के नाम से भी जाना जाता है। आर्किक्लेमाइडी के अंदर ऐसे प्लांट्स होते हैं जिनके जो पेटल्स होते हैं फिर फ्री होते हैं और यदि पेरेंथ होते हैं तो या तो एक चक्र होता है या दो चक्र होते हैं। इसमें 33 ऑर्डर्स और दो सौ दो, सॉरी, दो सौ एक फैमिलीज हैं। मेटाक्लेमाइडी के अंदर जो कोरला होते हैं वे गेमोपेटलस होते हैं या आपस में <coughs> सॉरी फ्यूज्ड होते हैं और जो पेरियंथ होते हैं उसके दो चक्र होते हैं या दो रोल होते हैं। इसमें 11 ऑर्डर और 57 फैमिलीज आते हैं। इस वर्गीकरण के तहत मोनोकोट्स को डाइकोट्स की तुलना में ज़्यादा प्रिमिटिव माना है और इसके साथ साथ में इस सिस्टम के अंदर जो इस सिस्टम को अमेरिकन लोग हैं, यूरोपियन लोग हैं या हम कह सकते हैं साइंटिस्ट हैं, इस क्लासिफिकेशन को, वर्गीकरण पद्धति को बहुत अच्छी तरह से मानते हैं और उन्होंने इसे स्वीकार किया है। हालांकि ब्रिटिशर्स ने इस पद्धति को, वर्गीकरण पद्धति को स्वीकार नहीं किया है। उन्होंने बेंथम हुकर की पद्धति को ज़्यादा स्वीकार किया है, या इस बेंथम हुकर की पद्धति के अंदर बैसे और हचिनसन ने जो संशोधन किए हैं या मॉडिफिकेशन किए हैं उन पद्धतियों को वो स्वीकार किया है उन लोगों ने। इसी के साथ साथ में इस वर्गीकरण पद्धति के अंदर जो जिम्नोस्पर्म है उन जिम्नोस्पर्म को माना गया है कि इनकी उत्पत्ति एंजियोस एंजियोस्पर्म की उत्पत्ति जिम्नोस्पर्म से हुई है और एंजियोस्पर्म्स में मोनोकोट्स का डेवलपमेंट पहले हुआ है और डाइकोट्स का डेवलपमेंट बाद में हुआ है। और हम कह सकते हैं कि एंजियोस्पर्म्स में से मोनोकोट्स की उत्पत्ति पहले हुई है और डाइकोट्स की उत्पत्ति बाद में हुई है। तो एक तरह से इनका मानना था कि डाइकोट्स मोनोकोट्स की कंपैरिजन में ज़्यादा एडवांस्ड हैं, या दूसरे शब्दों में हम घुमाकर कह सकते हैं मोनोकोट्स ज़्यादा प्रिमिटिव हैं और डाइकोट्स ज़्यादा एडवांस्ड हैं। और इनका मानना है कि पॉलीपेटलस कंडीशन है, मोनोकटल मोनोक्लेमाइडी जो कंडीशन है जो बेंथम एंड हुकर के हुकर ने यूज की है, इस पॉलीपेटली को और मोनोक्लेमाइडी को, इन दोनों को आपस में जोड़ दिया गया है जो पहले बेंथम एंड हुकर के क्लासिफिकेशन में अलग-अलग थी और उनको जोड़ करके एक साथ रख दिया गया है। और इस ग्रुप को इन्होंने आर्कीक्लेमाइडी कहा है, एपेटली कहा है, जिसके अंदर डाइकोट्स प्लांट्स आते हैं, ऐसे डाइकोट्स प्लांट्स आते हैं जिनके सेपल्स और पेटल्स फ्री होते हैं। दूसरी जो क्लास है मेटाक्लेमाइडी, जिसे सिम्पेटली के नाम से जाना गया है, ये आर्कीक्लेमाइडी की तुलना में ज़्यादा इवोल्ड मानी गई है इनके अकॉर्डिंग। और जो फीमेल फ्लावर्स होते हैं उन फीमेल फ्लावर्स की उत्पत्ति मेगास्पोरोफिल या गुरु बीजाणु पर्ण से होना मानी गई है। और जो मेल फ्लावर्स होते हैं उनकी उत्पत्ति माइक्रोस्पोरोफिल्स या लघु बीजाणु पर्ण से होना मानी गई है। इसी प्रकार से हमने क्लासिफिकेशन के अंदर मोनोकोट्स में कितनी फैमिली हैं, कितने कुल हैं, डाइकोट्स में कितनी फैमिली हैं, कितने कुल हैं, ये सब पहले हमने वर्गीकरण की रूपरेखा के अंतर्गत बताया है। अब हम चलते हैं इस वर्गीकरण पद्धति के क्या गुण हैं या क्या मेरिट्स हैं। पहला इसका गुण है कि इस वर्गीकरण पद्धति को ब्रॉड ट्रीटमेंट के रूप में लिया गया है, विस्तारिक रूप में लिया गया है, नैरो सेंस के अंदर नहीं लिया गया है। दूसरा इसका मेरिट है कि इसके अंदर एक्सीलेंट इलस्ट्रेशन किया गया है, अच्छी तरह से इसको समझाया गया है और इसके अंदर कई ग्रुप्स को फाइलोजेनेटिक अरेंजमेंट के अकॉर्डिंग व्यवस्थित किया गया है।
तीसरी इसकी विशेषता है कि यहाँ पर जिम्नोस्पर्म को एक अलग सब डिवीजन के अंदर क्लासिफाई किया है। चौथी इसकी विशेषता है कि इसके अंदर plant आइडेंटिफिकेशन के लिए टैक्सोनॉमिक कीज, जिन्हें मॉडर्न टैक्सोनॉमिक कीज या वर्गीकी कुंजियां कहते हैं, उनका इस्तेमाल किया गया है। पांचवी इसका गुण है या विशेषता है या इसकी मेरिट है, वह है एस्ट्रेसी फैमिली को डाइकोट्स में सबसे लास्ट में रखा गया है, जो कि सबसे एडवांस्ड फैमिली है डाइकोट्स की, और इसे लॉजिकल माना गया है और एक्यूरेट माना गया है कि इसको सबसे लास्ट में रखा गया है। और जिम्नोस्पर्म्स को एंजियोस्पर्म से पहले रखा गया है, ये भी इसकी एक अच्छाई है। ऐसे ही ऑर्किडेसी फैमिली जो मोनोकोट्स की फैमिली है, इस फैमिली को भी इन्होंने सबसे लास्ट में रखा है। और लास्ट में रखने का मतलब है कि ये मोनोकोट्स की सबसे एडवांस्ड या हाईली एडवांस्ड फैमिली है, जिसकी वर्गीकरण की अच्छाई है। सातवीं इसकी विशेषता या अच्छाई है कि इस वर्गीकरण के तहत पॉलीपेटली और मोनोक्लेमाइडी को आर्किक्लेमाइडी के अंदर रख दिया है, एक ही जगह पर रख दिया है, ये भी अपने आप में लॉजिकल है। आठवीं इस वर्गीकरण पद्धति की विशेषता है कि इसके अंदर एरिकिएसी फैमिली, जिसे पामी फैमिली कहते हैं, जिसके अंदर पाम आते हैं या खजूर जैसे प्लांट्स आते हैं, उस फैमिली को डाइकोट्स के सबसे बाद में रखा है। It means ये सबसे evolved, sorry slightly evolved family है in comparison to other sorry dicots. ऐसे ही इस वर्गीकरण पद्धति की गुण हैं जंकेसी, इरिडेसी फैमिली, एमारिलिडेसी फैमिली, इनको फिलिकेसी के आसपास रखा गया है, जो कि अपने आप में उचित है। इसी प्रकार से इस वर्गीकरण पद्धति के कई दोष भी हैं, कई अवगुण भी हैं या डीमेरिट्स में हैं। उनमें पहला दोष है, इन्होंने जो रखा है मोनोकोट्स को प्रिमिटिव माना है और डाइकोट्स को एडवांस्ड माना है, जो अपने आप में तार्किक नहीं है। दूसरी इसकी डीमेरिट है कि इन्होंने बाइसेक्सुअल फ्लावर्स को यूनिसेक्सुअल से उत्पत्ति होना माना है कि बाइसेक्सुअल फ्लावर्स की उत्पत्ति यूनिसेक्सुअल फ्लावर से हुई है, जो अपने आप में उचित नहीं है। तीसरा इसका डीमेरिट है कि प्रिमिटिव फ्लावर्स का जो कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट मॉडर्न इवोल्यूशन के अगेंस्ट है या विरुद्ध है, कि ऐसा नहीं कहता है मॉडर्न जो कंसेप्ट है इवोल्यूशन का कि मोनोकोट्स से डाइकोट्स की उत्पत्ति हुई है। डाइकोट्स से मोनोकोट की उत्पत्ति हो सकती है, लेकिन इन्होंने यहाँ पर उल्टा बताया है। ऐसे ही चौथी इसकी अवगुण है, इसके अंदर जो एपेटलस फैमिलीज हैं और जो पॉलीपेटलस फैमिलीज हैं, इनको आपस के अंदर मिक्स कर दिया गया है और मिक्स करने से एक बहुत बड़ा ग्रुप बन गया है और इससे काफ़ी उथल-पुथल हो गई है। पांचवी इसकी डिमेरिट है कि ये पद्धति जिस प्रकार से बेंथम एंड हुकर की पद्धति प्रैक्टिकल है, उस प्रकार से ये पद्धति प्रैक्टिकल नहीं है, प्रैक्टिकल यूटिलिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से सही नहीं है। छठा इसका अवगुण है, इसके अंदर विशेष रूप से अमेंटीफेरी सीरीज और सेंट्रोस्पर्मी सीरीज को डाइकोट्स में सबसे पहले रख दिया गया है, इवन रेनेल्स ऑर्डर से भी पहले रख दिया गया है, जबकि यहाँ पर रेनेल्स ऑर्डर ज़्यादा प्रिमिटिव है इनके कंपैरिजन में, लेकिन इन्होंने इन दोनों को रेनेल से भी पहले रख दिया है, जो अपने आप में सही नहीं है। सातवां अवगुण है इस पद्धति का, इन्होंने कार्पल की जो नेचर है, जिसे हम गाइनोशियम कहते हैं, जिसे हम अंडप कहते हैं, उसकी नेचर फोलियर मानी है, यानी कि पत्तीनुमा मानी है, और इस फोलियर नेचर को इन्होंने प्रिमिटिव कहा है और इसका कंपैरिजन किया है इन्होंने कैरियोफिलेसी से और टू रोल्स ऑफ पेरियंस से किया है, जो अपने आप में उचित नहीं है। इस प्रकार से एंगलर एंड प्रेंटल जो पद्धति है फाइलोजेनेटिक पद्धति है, लेकिन इस फाइलोजेनेटिक पद्धति की कई विशेषताएं भी हैं, लेकिन कई इसके टी मेरिट्स भी हैं। इसलिए आज हमने इस वर्गीकरण पद्धति के माध्यम से एंगलर एंड प्रेंटल को जाना, इसके पद्धति के सेलिएंट फीचर्स को जाना, इसके गुणों और अवगुणों के बारे में जाना। आपको ये क्लासिफिकेशन सिस्टम या वीडियो कैसा लगा, आप लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाइए और अपने कमेंट दीजिए। किसी प्रकार की आपको समस्या हो तो मैं इसके पैरेलल मेरे फेसबुक पेज के ऊपर भी इसका पीडीएफ अपलोड करता जा रहा हूं, आप वहां से और डिटेल ले सकते हैं, मेरे से क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं। Taxonomy के फील्ड में मैं न सिर्फ मेरी टीचिंग से ही हूँ, मैंने 1989 के अंदर मेरा एमएससी किया, 1993 के अंदर पीएचडी किया, विशेष रूप से फ्लोरिस्टिक Taxonomy के अंदर मेरा स्पेशल पेपर भी Taxonomy ही रहा है, इसलिए मेरा Taxonomy इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और उसी को मैं ध्यान में रखते हुए ये वीडियोस बना रहा हूँ। आप देखते रहिए। Stay at home, stay safe, stay live. Thanks.